हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल बिगड़ जो एजुकेशन में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज जो सब्जेक्ट लेकर आए हैं हम, वह है हिंदी का, कक्षा 10th का। तो जैसा कि आपको पता है NAS के एग्ज़ाम चल रहे हैं, तो उसके लिए बहुत ही खास रहने वाला है ये वीडियो, तो बने रहें अंत तक। और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ वो सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें, जिससे आपको हर वीडियो की अपडेट टाइम से मिलती रहे। और डिस्क्रिप्शन में लिंक है मेरे Telegram चैनल का, उसे भी आप ज्वाइन कर लें, जिससे आपको हर वीडियो की अपडेट टाइम से मिल सके और जितनी भी वीडियो की पीडीएफ हैं वो भी आपको मिल सकें। तो आइए बढ़ते हैं। तो सबसे पहले आप देख लीजिए, गद्यांश दे रखा है, इसको आप केयरफुली रीड कर लें और इसमें से ही आंसर आ, वो इनमें से ही क्वेश्चन आते हैं और इन्हीं में आंसर छुपे हुए होते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, शुक्ला जी की नींद क्यों उड़ गई? तो जो इसका आंसर रहेगा वन का, वह रहेगा ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि फैसला सुनाने की तारीख नज़दीक आ गई थी। आप पैसेज पढ़ लें, मैं डायरेक्ट आंसर बता देता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुक्ला जी कौन थे? तो शुक्ला जी कौन थे? शुक्ला जी जज थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उसकी पुरानी अदावत जेलदार के साथ थी, यहाँ उसकी शब्द किसके लिए प्रयुक्त किया गया है? तो प्रश्न नंबर तीन का जो आंसर रहेगा वह रहेगा थानेदार के बेटे के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंदर की बात से क्या तात्पर्य नहीं है? तो जो इसका आंसर है फोर्थ का, वह रहेगा राज की बात। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुक्ला जी के संबंध में कौन सा कथन सही है? तो फिफ्थ का जो आंसर रहेगा वह रहेगा option number C, Shukla ji न्यायप्रिय व्यक्ति हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर आप शुक्ला जी की जगह होते तो क्या करते? तो सिक्स का आंसर रहेगा वह रहेगा सी, शुक्ला जी की तरह ही सच जानने का प्रयास करते। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह भी गद्यांश से है, तो आप इसे केयरफुली पढ़ लें। हम डायरेक्ट क्वेश्चनों पर चलते हैं और उनके आंसर बताते हैं। तो सेवन्थ नंबर का जो क्वेश्चन है वह है, हरिहर काका की सबसे गहरी दोस्ती किसके साथ थी? तो प्रश्न नंबर सात का आंसर है लेखक के साथ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आसक्ति से लेखक का क्या तात्पर्य है? तो क्वेश्चन नंबर एट का जो आंसर रहेगा वह रहेगा लगाव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेखक को लगता है कि हरिहर काका से उसकी सबसे गहरी दोस्ती थी, इसके क्या कारण हो सकते हैं? तो नाइन्थ का जो आंसर है वह है डी, क्योंकि हरिहर काका लेखक से अपने दिल की सभी बातें किया करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेखक की चिंता का क्या कारण है? तो इसका जो आंसर रहेगा टेन नंबर का, उसका रहेगा सी, हरिहर काका की खामोशी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाव नाव के मझधार में फंसे होने से लेखक का क्या तात्पर्य है? तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का जो आंसर रहेगा वह रहेगा दुविधा में होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि आपका दोस्त आपके आपसे बात करना बंद कर दे तो आपको कैसा महसूस होगा? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का जो आंसर रहेगा वह रहेगा डी, आप चिंतित होंगे तथा समस्या के कारणों का पता लगाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित पद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो दोस्तों ये पद्यांश है, इसको आप रीड कर लें। हम चलते हैं क्वेश्चनों की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, वह है कवि ने संसार का शिरोमणि किसे कहा है? तो थर्टीन का जो आंसर रहेगा वह रहेगा भारत को, संसार का शिरोमणि भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से तत्सम शब्द समूह को छांटिए। तो क्वेश्चन नंबर जो फोर्टीन का आंसर रहेगा वह रहेगा बी, सुपुत्र, रात्रि, भ्राता, दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कवि ने प्रस्तुत कविता में भारत देश की विशेषता बताई हैं, निम्नलिखित में से भारत की विशेषता नहीं है। तो जो फिफ्टीन का जो आंसर रहेगा वह रहेगा भारत देश की धरती पर अवैज्ञानिकता भरी पड़ी है, option number D. Next question, वह देश कौन सा है का शीर्षक है? प्रश्न नंबर सोलह। प्रश्न नंबर सोलह का जो आंसर रहेगा वह रहेगा सी, राष्ट्रप्रेम। वह देश कौन सा है का शीर्षक है राष्ट्रप्रेम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित पंक्तियों में से उन पंक्तियों को पहचानिए जिन्हें पढ़कर यह धारणा पुष्ट होती है कि भारतीय संस्कृति विश्व में प्राचीनतम है। तो जो इसका आंसर रहेगा सेवनटीन का वह रहेगा बी, सबसे प्रथम जगत में जो सभ्य था यशस्वी। नेक्स्ट क्वेश्चन है अठारह नंबर, मनमोहिनी प्रकृति की गोद में जो बसा है सुख स्वर्ग सा है वह देश कौन सा है? उपरोक्त पंक्तियों के समान भाव वाली पंक्तियां पहचानिए। तो जो इसका आंसर रहेगा एटीन का वह रहेगा ऑप्शन नंबर ए, अरुण यह मधुमय देश हमारा। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ वो सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें, जिससे आपको हर वीडियो की अपडेट टाइम से मिलती रहे। और हमारा टेलीग्राम लिंक का चैनल भी है, उसे आप फॉलो कर लें जिससे आपको पीडीएफ भी मिल सके। तो बढ़ते हैं आगे। आपको जो भी सारणी दे रखी है उसके अनुसार आपको आंसर बताना है। तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, समारोह की अवधि क्या है? तो इसका जो आंसर रहेगा नाइनटीन का वह रहेगा ऑप्शन नंबर सी, पाँच दिन। तो आप जो सारणी है उसका स्क्रीनशॉट ले लें। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, इसका आंसर रहेगा कितने प्रकार के कार्यक्रम दिखाए जा रहे हैं? तो हमको दिखाए जा रहे हैं चार प्रकार के कार्यक्रम। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी वन, प्रतिदिन दो नाटक कहाँ प्रदर्शित किए जा रहे हैं? तो प्रतिदिन जो नाटक प्रदर्शित किए जा रहे हैं वह किए जा रहे हैं गांधी रंगमंच शाला में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस कार्यक्रम में संवादों की मुख्य भूमिका हो सकती है? तो बाईस का जो आंसर रहेगा वह रहेगा नाटक में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, तालिका में दी गई जानकारी से हम निश्चित रूप से निष्कर्ष निकाल सकते हैं। तो इसका आंसर रहेगा, वह रहेगा सभी कार्यक्रमों का प्रस्तुतिकरण R S C E R T Udaipur द्वारा किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किस कार्यक्रम में जानवरों की भी भूमिका हो सकती है? तो इसका जो आंसर है वह रहेगा ए, सर्कस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फाइव नंबर, इसे आप देख लें, इसी के आधार पर सारे प्रश्नों के आंसर देने हैं आपको। तो जो पोस्टर बता रखा है आपको उससे रिलेटेड क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, यह पोस्टर कौन से चुनाव का है? तो जो ट्वेंटी फाइव का जो आंसर रहेगा वह है विधानसभा आम चुनाव 2018। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का संक्षिप्त नाम क्या है? तो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का संक्षिप्त नाम है, ये तो आप सभी को पता होगा, इसका नाम है ईवीएम मशीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सेवन, यह पोस्टर क्या दर्शाता है? तो ये पोस्टर क्या दर्शाता है? ये दर्शाता है ईवीएम और वीवीपीएटी से वोट करने की प्रक्रिया को। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी एट, वीवीपीएटी का प्रयोग मतदाता को क्या प्रदान करता है? तो ट्वेंटी एट का आंसर है वोट की पुष्टि, विश्वास और संतुष्टि, option number B. Next question है, अकरम ने अपने मत का प्रयोग किया, उसे कैसे पता चलेगा कि उसके द्वारा दिया गया वोट उसी प्रत्याशी को गया जिसे उसने वोट दिया है? तो इसका आंसर है वीवीपीएटी द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि आपको वोट देने का मौका दिया जाए तो आपको और आपको लगता है कि आपकी पसंद का कोई प्रत्याशी चुनाव में नहीं खड़ा हो तो आप बैलेट यूनिट का कौन सा बटन दबाएंगे? तो इसका जो आंसर है वह है नोटा का। हम नोटा का यूज करेंगे। तो आज का सेशन यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सब्जेक्ट के साथ में, या फिर हो सका तो हम इसी सब्जेक्ट के और क्वेश्चन ले लेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत और एग्जाम के लिए best of luck. Thank you.